जय हिंद एवरीवन। तो आज हम लोग बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2023 से संबंधित भूगोल का जो है सो सभी चैप्टर से एक बार ज़रूर देख लेना, क्योंकि पार्ट वन इसका कर रहे हैं। लघुत्तरीय प्रश्न जो है सो दो अंक का जो आता है, दो मार्क्स का, वो हम कर रहे हैं। Subjective type question है, भूगोल चैप्टर से है जो सो बार बार एक क्वेश्चन पूछा गया है, वही चैप्टर को हम यानी कि मॉडल सेट क्वेश्चन को उठाकर लेकर आए हैं सब्जेक्टिव। तो इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल कर लीजिएगा, क्योंकि Exam से संबंधित सभी कंटेंट आपको फिर में प्रोवाइड कराया जाएगा इसी चैनल के माध्यम से, बिहार बोर्ड से संबंधित ऑल सब्जेक्ट का। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाते हुए। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यूट्यूब चैनल का नाम है examination master by DK. Telegram पर भी या, या Instagram पर या Facebook Page पर भी आप जुड़ सकते हैं examination master by DK search करके। और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, इस टाइप का लिखा हुआ है सब्सक्राइब, इस पर क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, संसाधन को परिभाषित कीजिए। परिभाषित कीजिए मतलब आप लोग देखिए क्वेश्चन समझा कीजिए, एक बार दो बार जरूर क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। जब तक आप क्वेश्चन को नहीं समझेंगे तब तक आज जो है सो आंसर आप लोग राइट नहीं देंगे। तो क्वेश्चन को समझिए, तो हमारा प्रयास रहेगा कि क्वेश्चन को आपको इजीली वे में समझाया जाए। संसाधन को परिभाषित कीजिए या इसी तरह कह देगा कि संसाधन क्या है, ठीक है, संसाधन क्या है। तो चलिए हम आप लोग को बता दें कि संसाधन क्या है। पहले जो है सो हम समझा देते हैं, उसके बाद यह जो है सो आप लिखते रहेगा। तो अगर Exam देते हैं, देंगे जाएंगे तो क्वेश्चन में लिखा जाता है कि विद्यार्थी यथासंभव उत्तर अपना शब्दों में दे। तो आपको जो समझ में आए वही उत्तर देना चाहिए। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि किताब में लिखा हुआ बात आप जाके वहाँ लिख दे, ठीक है। आप लोग को जैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का बात याद होगा, जब Exam देने गए थे ना वो, तो ऐसा आंसर कहाँ से लिखेंगे, सभी बच्चा तो किताब से आंसर लिखा होगा, फिर सबका उतना मार्क्स क्यों नहीं आया जितना क्वेश्चन था, उससे ज़्यादा मार्क्स उनको आया था। तो मार्क्स इसी वजह से आया था कि वह क्वेश्चन जो आंसर जो दिए थे, क्वेश्चन को समझ बूझ कर और अपने अनुसार में दिए थे, अपने शब्दों में दिए थे। तो एग्जामिनर जो था वो खुश था और बोला कि ये लड़का को, स्टूडेंट को बुलाओ कि इतना अच्छा आंसर कैसे लिखा, ठीक है। तो उत्तर अपना शब्दों में दीजिएगा जो आपको ब्रेन ऑर्डर करेगा, ठीक है। किताबी भाषा तो सब लिखता है। चलिए, तो संसाधन क्या है, तो संसाधन देखिए वह सं, वह माध्यम है, जैसे कि ऐसे भी आप लोग जान सकते हैं कि मानव को मिलने वाला सुख सुविधा ही संसाधन है, ठीक है। मानव को यानी कि हम लोग को मिलने वाला जितना जो सुख सुविधा मिलता है वह संसाधन है। चलने के लिए रोड, ये भी संसाधन है। पीने के लिए पानी यानी कल, ये भी संसाधन है। पानी मिल रहा है वह भी संसाधन है। खाने के लिए खाना मिल रहा है वो भी संसाधन है। रहने के लिए मकान है वो भी संसाधन है। पहनने के लिए कपड़ा, ये भी संसाधन है। अभी जो जिस मोबाइल पर देख रहे हैं ये यूट्यूब या यूट्यूब पर देख रहे हैं, यानी कि हम लोग के इच्छा अनुसार जो भी सुख सुविधा मिलता है वो क्या है, संसाधन है। तो वही कहता है कि संसाधन को परिभाषित कीजिए, या क्वेश्चन इस तरह भी घुमा के पूछ सकता था कि संसाधन क्या है या संसाधन से आप क्या समझते हैं या संसाधन किसे कहते हैं। क्वेश्चन इसी तरह घुमा फिरा के आता है, लेकिन आंसर वही होता है। तो मानव को मिलने वाली सुख सुविधा जरूरतों की, मानव की आवश्यकता अनुसार मिलने वाला सुख सुविधा ही क्या कहलाता है, संसाधन कहलाता है। चलिए इसका जो है सो पढ़ लेते हैं परिभाषा क्या है। तो प्रकृति में, प्रकृति के वे सभी पदार्थ यानी कि पूरा वायुमंडल में धरती से लेकर आकाश तक प्रकृति के वे सभी पदार्थ जो मानव की आवश्यकताओं की यानी कि हम लोग की आवश्यकताओं की जो चीज़ जरूरत होता है वो वो सब मिलने के अनुसार वो सब पूर्ति होता है, सुख सुविधा प्रदान करने में उपयोगी हो। प्रकृति के वे सभी पदार्थ जो मानव की आवश्यकताओं की यानी कि हम लोग की आवश्यकताओं की पूर्ति हो तथा सुख सुविधा प्रदान करने में उपयोगी हो, संसाधन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? संसाधन कहलाते हैं। यानी ऐसे भी समझ सकते हैं हम कि मानवीय आवश्यकताओं को यानी कि हम लोग को अब जितना जरूरत पड़ता है वो सभी को पूरा करने वाली सभी वस्तुएं संसाधन कहलाती है। एक पेड़ हमें ऑक्सीजन देता है रहने के लिए, यानी कि जीवन से लेकर मरण तक वो हमारा साथ देता है, हमारा सभी चीज़ में ज़रूरत पड़ता है। एक धरती भी जो है सो हमें भोजन देता है और रहने के लिए उस पर मकान की आवश्यकता देता है। ये प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाए जाते हैं, किंतु ये तब तक संसाधन की कोटि में नहीं आ पाते जब तक उन्हें उपयोगी न बना लिया जाए। संसाधन तभी उपयोग में आता है, मानकर चलिए देखें कोई वृक्ष रखा हुआ है, ठीक है, काटा हुआ, उसको जब तक हम उस अपने उपयोग में नहीं लाए वह संसाधन नहीं हो सकता है। ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं, हम नहीं कहेंगे कि इसको याद कर लीजिए। हम लोग के सुख सुविधा के अनुसार मिलने वाला क्या है, वो सब संसाधन है। तो संसाधन होता है दो प्रकार का। संसाधन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। एक होता है प्राकृतिक संसाधन जो गॉड यानी भगवान द्वारा बनाया गया है, जो खुद से है, जैसे कि सूर्य हो गया, चांद हो गया, तारा हो गया, ये सब पहाड़ हो गया, ये खुद से बना हुआ है, तो इसे कहते हैं प्राकृतिक संसाधन। दूसरा होता है मानव संसाधन। मानव संसाधन में आ जाता है रोड, सड़क, कपड़ा, पानी पीने के लिए नल, जल, कुआं, ये सब क्या है? जल नहीं होगा, कुआं होगा। जल प्रकृति है, पृथ्वी प्रकृति है, पेड़ पौधा प्रकृति है। तो रोड, सड़क, मकान, कपड़ा, ग्लास, बर्तन, ये सब क्या हो गया? जो आदमी बनाया है वो मानव संसाधन हो गया। ये भगवान द्वारा बनाया गया यानी खुद से पहले से बना हुआ है, वो प्राकृतिक संसाधन होगा। तो आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना है, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है, तो एक एक वीडियो करके जो है सो हम लाएंगे। एक इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल कर लीजिएगा और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आज के लिए इतना है। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।